Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. आज करेंगे रिवीजन COMPLEX NUMBER का और इस important short trick and discussions करेंगे। तो हेडिंग बना लीजिए सभी लोग, बच्चे लोग अपनी कॉपी में COMPLEX NUMBER। और हमारा उद्देश्य केवल यहाँ पर एग्जाम की तैयारी है, कोई बेसिक एसिक को लेकर के मैं नहीं चलूँगा, केवल short tricks, result, important result and COMPLEX NUMBER की बारे में थोड़े से क्वेश्चन शॉर्ट ट्रिक वगैरह टाइप से इस्तेमाल करेंगे, हम ये यूज़ करेंगे। चलिए तो देखिए पहला कंसेप्ट आता है आपके पास में। पहले चीज़ आपको बताऊंगा आर्गुमेंट के बारे में कुछ प्रॉपर्टीज़। तो आर्गुमेंट की प्रॉपर्टीज़ में देख लीजिए, पहली प्रॉपर्टी है कि, कि आर्गुमेंट ऑफ जेड और आर्गुमेंट ऑफ जेड बार जो हुआ करता है, इसका सम कितना हुआ करता है, ज़ीरो हुआ करता है। याद रखिएगा कि आर्गुमेंट ऑफ जेड और आर्गुमेंट ऑफ जेड बार। तो इस तरीके से समझिए कि अगर कोई आपका COMPLEX NUMBER फर्स्ट क्वाड्रेंट में है और उसका आर्गुमेंट ऑफ जेड अगर आपको थीटा मिल रहा है, तो अगर चौथा जो होगा उसके जस्ट फोर्थ क्वाड्रेंट में होगा तो उसका आर्गुमेंट ऑफ जेड कितना मिलेगा आपको, माइनस थीटा। तो इस तरीके से कह सकते हैं कि आर्गुमेंट ऑफ जेड बार जो होगा that is equals to minus of argument of Z, negative of argument of Z, ठीक है। तो यहाँ पे argument of Z equals to negative of argument of Z. और एक चीज़ और देख लीजिए कि अगर यदि बात की जाए argument of Z inverse, okay, तो argument of Z inverse equal to कितना होता है, that is equal to argument Z inverse को क्या लिखते हो, one upon Z, one upon Z. और इसको हम लिख सकते हैं, आप जानते हैं कि वन अपॉन जेड जो हुआ करता है, जेड इनवर्स जो हुआ करता है, that is equal to argument of Z bar upon Z Z bar हुआ करता है नीचे, जेड जेड बार, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखिए जेड जेड बार जो आपके पास मिलने वाला है वो आपको क्या मिलेगा, रियल नंबर मिलेगा। तो argument of Z bar upon mod of Z का स्क्वायर, ठीक है। इसको थोड़ा आगे लेकर के चलते हैं। तो ये क्या बनेगा, ये आपके पास बनेगा आर्गुमेंट ऑफ जेड का इनवर्स चल रहा था और आपके पास क्या आ चुका है, that is equals to argument of Z bar, sorry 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 यहाँ पर कितना, हाँ ठीक है, argument of Z bar, argument of Z bar divided by argument of Z का स्क्वायर, ठीक है ना। तो argument of mod of Z का स्क्वायर। अब एक property argument of Z one upon Z two वाली होती तो वहां पे लगा दीजिए, that is equals to argument of Z bar minus argument of mod of Z का स्क्वायर, ठीक है ना। तो क्या क्लियर हो गया, ये तो जीरो होता है, ओके, ये कितना हो जाता है, जीरो होता है, तो that is equals to argument of Z bar. तो एक मैं कंबाइंड रिजल्ट आपके लिए लिखना चाहूँगा यहाँ पे कि आर्गुमेंट ऑफ जेड बार क्या हुआ करता है। देखिए तो आर्गुमेंट ऑफ जेड बार आपने निकाला है minus of argument of Z और यही जेड इनवर्स के बराबर हुआ करता है, ठीक है ना। यही क्या होता है, जेड इनवर्स के बराबर होता है। तो मैं क्या लिख दूंगा यहाँ पे, और हाँ तो मैं यहाँ पे क्या लिख दूंगा कि मैं लिख दूंगा कि argument of Z bar that is equals to negative of argument of z and this is equals to argument of z का इनवर्स, ठीक है? तो ये प्रॉपर्टी आप याद रखिए, ये प्रॉपर्टी आपके पास बहुत काम की है, इससे काफ़ी सारे रिजल्ट है, ये एक रिजल्ट है जिससे काफ़ी सारे क्वेश्चंस आपके बन सकते हैं, ठीक है। अब चलिए अगले केस की तरफ चलते हैं। अगला केस क्या होता है देखिए, अगला केस किस चीज़ से बनेगा। अगला केस हमारे पास ये है कि अगर आपके पास कोई है आइडेंट, कोई COMPLEX NUMBER है z1 और z2, तो z1 प्लस z2 का जो होल स्क्वायर होता है, z1 प्लस z2 का होल स्क्वायर होता है वो कितना होता है, वो होता है mod of z1 square plus mod of z2 square, okay. और इसके बाद में mod of z1 square plus mod of z2 square, plus है ना तो प्लस ही आएगा, plus two mod of z one mod of z two cos of theta one minus theta two. तो थीटा वन क्या है, theta one is equal to लिख देता हूँ मैं, थीटा वन जो है वो पहले COMPLEX NUMBER का आर्ग्यूमेंट है और थीटा टू जो है वो दूसरे COMPLEX NUMBER का आर्ग्यूमेंट है। तो कंडीशन इसमें क्या बन जाती है, इसमें कंडीशन ये बनती है, दो कंडीशन बनेगी। देखिए सबसे पहली कि अगर आपके पास में cos of theta one minus theta two equal to zero हो जाए, okay, cos of theta one minus cos of theta two equal to कितना हो जाएगा, zero. Wait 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 wait, हाँ ठीक है, अगर cos of theta one minus cos theta two equal to क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है ना। मतलब cos of theta one minus theta two equal to zero, इसका मतलब theta one minus theta two is equal to कितना, पाई बाई टू, क्योंकि कॉस की वैल्यू जीरो कहाँ पे होती है, नाइन्टी डिग्री में होती है। तो देखिए क्या रिजल्ट निकलेगा। एक चीज़ और मैं यहाँ पे कंबाइन कर देता हूँ कि अगर यहाँ पे माइनस होता है तो यहाँ पे माइनस आ जाता है, तो उस समय अगर ये पाई बाई टू है, दोनों के बीच का एंगल 90 डिग्री है, दोनों के आर्गूमेंट का जो डिफरेंस आ रहा है वो 90 डिग्री है, तो उस समय Z one plus Z two के मॉड का जो स्क्वायर निकलेगा वो कितना निकलेगा, mod Z one square plus mod Z two square. और साथ ही साथ Z one minus Z two के मॉड का स्क्वायर कितना निकलेगा, मॉड जेड वन स्क्वायर और प्लस मॉड जेड टू का स्क्वायर, ठीक है ना। तो ये भी कह सकते हैं आप कि भैया Z one plus Z two का स्क्वायर और Z one minus Z two का स्क्वायर दोनों इक्वल कब होते हैं। ये बात कही जा सकती है कि दोनों Z one plus Z two का स्क्वायर और Z one minus Z two का स्क्वायर ये दोनों इक्वल कब होते हैं। तो ये जब इक्वल होते हैं कब, जब जिस समय theta one minus theta two is equal to कितने डिग्री हो, 90 डिग्री हो, तब ये दोनों इक्वल होते हैं, ओके। या एक दूसरे को, अ, दोनों से 90 डिग्री का डिफरेंस होता है एंगल का, तब ये होते हैं ऐसे। चलिए इसके अगले कंसेप्ट की तरफ चलते हैं। अगला कंसेप्ट क्या कहता है देखिए, अगला कंसेप्ट फिर से देख लीजिए, जेड वन प्लस का हो माइनस का हो, जेड टू का whole square equal to mod of Z one का square plus mod of Z two का square plus two Z one Z two का mod cos of theta one minus theta two. अब देखिए दूसरा कंसेप्ट ये है कि अगर इसकी वैल्यू वन हो जाए, okay, cos of theta one minus theta two equal to कितना वन, ये कब होगा? जिस समय theta one minus theta two equal to कितना हो जाएगा? ज़ीरो हो जाएगा। Theta one minus theta two equal to zero यानी theta one equal to theta two. तो देखिए फिर उस समय क्या हो जाएगा, उस समय क्या हो जाएगा, उस समय ये हो जाएगा कि Z one plus Z two का मॉड इक्वल टू, देखिए ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा mod Z one square a mod Z one plus mod Z two plus two mod Z one mod Z two, है ना, ये हो जाएगा। चलो तो इसका मतलब क्या है, ये इसको लिख सकता हूं मैं mod Z one plus mod Z two का whole square equal to Z one mod plus Z two mod, नहीं mod of Z one plus Z two का whole square equal to Z one mod plus Z two mod का होल स्क्वायर। तो Z one plus Z two का whole mod equal to mod of Z one plus mod of Z two. तो ये कब पॉसिबल होगा? ओके, ये जिस समय होगा, मतलब Z one plus Z two दो COMPLEX NUMBER का टोटल मैग्नीट्यूड उनके इंडिविजुअल मैग्नीट्यूड के इक्वल आ रहा है। ये किसकी कंडीशन होती है? ये कोलिनियरिटी की कंडीशन होती है। किसकी कंडीशन होती है? कोलिनियरिटी की। और कोलिनियरिटी के लिए थीटा वन इक्वल टू कितना हो जाएगा? थीटा टू। मतलब इनके जो इंडिविजुअल आर्गूमेंट होंगे वो क्या होंगे, आपस में इक्वल होंगे। Okay, theta one equal to theta two. और इसी तरीके से दूसरा जो केस निकलेगा वो कितना निकलेगा, वो निकलेगा Z one minus Z two का complete mod equal to Z one minus mod of Z two. कब होगा? जब theta one is equal to theta two. तो ये दो कंडीशंस जो हैं बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में आती हैं, इनको मेमोराइज करिए, इनको अच्छे से संभाल करके पढ़िए। चलिए तो इसी सीरीज में एक क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नोट करिए। क्वेश्चन कह रहा है आपके पास में कि आर्ग्यूमेंट ऑफ, आपको बोला गया है argument of one plus I upon one minus I. Okay, argument of one plus I, नहीं नहीं वन प्लस, चलो यही कर देता हूँ। अब क्वेश्चन बना कि मैंने गलत लिख दिया। क्वेश्चन एक्चुअली ये था कि क्वेश्चन था argument of one minus I upon one plus I, ठीक है ना। तो इस क्वेश्चन को कराने के पहले मैं एक आपको शॉर्ट ट्रिक बता देता हूँ, तो उसको थोड़ा सा नोट कर लीजिए, वो भी बहुत ज़्यादा हद तक काम में आती है। वो क्या शॉर्ट ट्रिक है देखिए, अगर आपको कहीं भी one plus I upon one minus I मिल जाए, ओके, कहीं भी one plus I upon one minus I मिल जाए, इसका मतलब होता है बच्चों टू आयोटा। इसका मतलब कितना होता है? टू आयोटा, ठीक है ना। और कहीं भी one minus I upon one plus I मिल जाए, इसका मतलब होता है माइनस ऑफ टू आयोटा। कैसे आया आप रेशनलाइज कर दीजिए, रेशनलाइज कर देने पर आपका ये आंसर यही आ जाएगा। Okay, one plus iota upon one minus iota equal to two iota, और one minus iota upon one plus iota equal to होता है माइनस का टू आयोटा। अब करते हैं उस पर क्वेश्चन जो आपने पूछा है हमसे। कहाँ गया क्वेश्चन, ये है। चलिए तो देखिए अब यहाँ पर आपके उसको करने के कई तरीके हैं। आप चाहो तो यहाँ argument of Z one upon Z two लगा दो, बट ज़्यादा लंबा करने की कोशिश नहीं करनी है, हम तो शॉर्ट ट्रिक और जल्दी सीखने की कोशिश में आ बैठे हैं। तो अभी अभी मैंने बताया ये कितना है टू आयोटा, ओके, ये दो COMPLEX NUMBER है, है ना। अब देखो ये जो होता है ये कोई फ़र्क नहीं डालता है, क्योंकि रियल नंबर का जो आर्गूमेंट होता है वो कितना होता है, जीरो। तो वैसे आप अब लिख देता हूँ मैं आपके लिए, argument of two plus argument of iota. तो टू का आर्गूमेंट कितना होता है, जीरो। क्यों होता है भाई, क्योंकि खुद रियल नंबर में बैठा होता है। अब आयोटा जो होता है वो कहाँ बैठता है, वो बैठता है आपकी इमेजिनरी एक्सेस में। तो इमेजिनरी एक्सेस का एंगल कितना होता है, 90 डिग्री। तो आंसर इसका कितना आ जाएगा, पाई बाई टू। तो यहाँ पर आंसर कितना आ जाएगा, पाई बाई टू। चलिए दूसरा देखिए, अभी मैंने शॉर्ट ट्रिक से बताया था ना आपको, हम्म, क्या बताया था, ये क्या हुआ करता है, माइनस टू आयोटा होता है। Okay, one minus iota upon one plus iota कितना होता है, माइनस टू आयोटा। तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ this is equal to argument of कितना, माइनस ऑफ टू आयोटा, ठीक है ना। तो माइनस टू आयोटा, तो देखिए कैसे करेंगे इसको, तो इसको हम लिखेंगे आर्गूमेंट ऑफ माइनस टू और प्लस आर्गूमेंट ऑफ कितना, आयोटा। एक तो तरीका ये है argument of minus two equal to argument of iota, दो एक, एक तरीके से आप ये देख सकते हैं, ठीक है ना। तो आर्गूमेंट ऑफ माइनस टू, देखिए माइनस टू कहाँ बैठता है, रियल लाइन में देखिए माइनस टू यहाँ पर बैठता है। तो यहाँ से यहाँ तक पहुँचने के लिए कितना एंगल मूव करना पड़ेगा, पाई। ओके, तो यहाँ से आपने कितना एंगल मूव कर लिया, पाई। और यहाँ वाले के लिए कितना एंगल मूव करना पड़ेगा इधर पे आपको, माइनस आयोटा है ना, आयोटा ऊपर की तरफ, हाँ तो आयोटा जो है आपके पास में, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, हाँ ये देखिए भाई साहब थोड़ी सी यहाँ पे मुश्किल आ रही है, यदि ऐसा कर दोगे तो आप गलत हो जाएगा। आप जो है टू को आप रियल ले लो और अ, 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 हम्म, ठीक है, दो केसेस यहाँ पे बन रहे हैं थोड़ा सा, इसलिए मैं यहाँ पर मेरे को रुकना पड़ रहा है। देखो आप गलती क्या हो सकती है, गलती ये हो सकती है कि अगर आपने माइनस टू यहाँ ले लिया तो यहाँ तक का पाई ले लिया और फिर आपने आयोटा ऊपर का ले लिया पाई बाई थ्री, तो आंसर कितना हो जाएगा, three pi plus pi by three that is equal to हो जाएगा फोर पाई बाई थ्री, और ये आपका आंसर गलत हो जाएगा। ये आपका आंसर क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो इस तरीके से इसको मत देखो, इस तरीके से इसको आप मत देखो, इस तरीके से इसको यदि देख रहे हो तो ये गलत हो रहा है आपका आंसर, ठीक ना। और बेटर अंडरस्टैंडिंग इसकी डेवलप करने के लिए मैं आपको बताता हूँ इसको आप कैसे देखो। देखो क्योंकि यहाँ पर एक गलत कंसेप्ट नहीं तो आप डेवलप कर लोगे। एक्चुअली यहाँ पर अब क्या है, यहाँ पर एक COMPLEX NUMBER आप इसको ऐसा लिखो, जीरो जीरो प्लस माइनस का टू आयोटा, ओके। ये देखिए ये है COMPLEX NUMBER। और यहाँ पर यदि इस COMPLEX NUMBER की बात की जाए तो यहाँ पर देखिए ये है zero plus two iota, okay, zero plus two iota. तो यहाँ पर ये गड़बड़ी सामने नहीं आई थी क्योंकि पॉजिटिव था तो आंसर सपोर्ट कर गया था, बट मैं फिर भी कहूँगा कि अब आप ये रूल लगाइए क्योंकि यहाँ पर, अ, जो पिछला रूल है थोड़ा सा उससे कहीं ना कहीं गलती होने की संभावना है।
तो मैं आपको जो नया रूल बता रहा हूँ वो देखिए, आपके पास क्या है, टू आयोटा। अब टू आयोटा देखिए इस वाले में कहाँ बैठा होगा, इधर की ओर बैठा होगा, तो एंगल कितना आ जाएगा, पाई बाई टू। तो डायरेक्टली एंगल कितना आ गया, पाई बाई टू। अब देखिए माइनस टू आयोटा कहाँ बैठा होगा, यहाँ पे बैठी होगी माइनस टू आयोटा, तो एंगल कितना चलना पड़ेगा आपको, minus pi by two. Okay, तो एंगल आपके पास कितना आ जाएगा, माइनस पाई बाई टू। तो यहाँ पे आर्गूमेंट ऑफ कितना आ जाएगा, माइनस टू आयोटा जो निकलेगा कितना आ जाएगा आपके पास, minus of pi by two. इस तरीके से आप इसको सॉल्व कीजिए, ठीक है ना। और कई तरीके हैं इसको सॉल्व करने के, तो वो भी आप इसको कर सकते हैं, और अन्य तरीके भी हैं, आप उससे भी सॉल्व कर सकते हैं। हाँ देखिए, थोड़ी सी यहाँ पर मैंने मिस्टेक कर दी है जल्दबाजी में, उसको थोड़ा सा प्लीज़ आप लोग कंसिडर कर लीजिए। यहाँ पर मिस्टेक क्या हो गई, one plus iota upon one minus iota को मेरे को टू आई अपॉन टू बनाना था, मतलब कि ये आयोटा होता है। ओके, और यहाँ पे कितना होता है, यहाँ पे भी टू आएगा, तो ये कितना होता है, माइनस आयोटा होता है। एक्चुअली क्या होता है, जब पावर, पावर फोर हुआ करती है तब वो टू आयोटा निकला करता है। ओके, खैर एनीवे अब जाने दीजिए उसको। तो अब यहाँ पर कितना है, देखिए वन प्लस आयोटा जो है, वन प्लस आयोटा का स्क्वायर जो होता है वो होता है एक्चुअली टू आयोटा, ठीक है ना। और वन माइनस आयोटा का जो स्क्वायर होता है वो कितना होता है, माइनस टू आयोटा, ये हुआ करता है। बट आप क्या रूल याद रखेंगे, अगर आपके पास है वन प्लस आयोटा और वन माइनस आयोटा का whole square, sorry one plus iota one minus iota, तो ऊपर आयोटा है तो इसका आंसर आयोटा याद रखिए, और one minus iota upon one plus iota, तो नीचे क्या है प्लस आयोटा, ऊपर माइनस आयोटा, तो इसका आंसर कितना होगा, माइनस आयोटा। बस ये याद रखिए। अब देखिए यदि ऐसा है तो इस क्वेश्चन की तस्वीर ही बदल जाएगी, इस क्वेश्चन में क्या फ़र्क आ जाएगा वो देख लीजिए। चलिए देखिए इस क्वेश्चन में क्या फ़र्क आ जाएगा, यहाँ पर देखिए टू तो पूरे सिरे से गायब हो जाएगा, थोड़ा सा इसको सही करना पड़ेगा, उसको हम लोग सही कर देते हैं। ओके, तो कितना हो गया अपने पास, सीधे सीधे इसका आर्गूमेंट कितना आ रहा है, पाई बाई टू आ रहा है। ओके, जीरो प्लस आयोटा है, इसका आर्गूमेंट कितना आ जाएगा, इसको काट दीजिए, तो आयोटा का आर्गूमेंट कितना आ जाएगा, सीधे सीधे पाई बाई टू। यहाँ पर माइनस हट जाएगा, सीधे माइनस आयोटा आ जाएगा, और माइनस आयोटा का आर्गूमेंट सीधे कितना आ जाएगा, माइनस पाई बाई टू। तो एक्सेस में ही देख करके आप कर सकते हैं, minus pi by two answer आ गया है, डन। तो मैंने जो आपको शॉर्ट ट्रिक बताई है, ध्यान रखिएगा, क्या बताया मैंने आपको, अगर वन प्लस आयोटा है, okay, one plus iota upon one minus iota, ये कितना बनता है, आयोटा बनता है, और one minus iota upon one plus iota, ये कितना बनता है, ये आपके पास बनता है माइनस आयोटा। तो इस पर बेस कुछ क्वेश्चंस ले लेते हैं। देखिए अपने पास क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन है कि एन की, क्वेश्चन है कि smallest integral value of n, smallest integral value of n, okay, integral positive value of n for that smallest. अब देख लीजिएगा इंटीग्रल पॉजिटिव बोला है, निगेटिव बोला है, कैसा बोला है, ये चीज़ ध्यान में रखिएगा। तो जैसे ये क्वेश्चन आपके सामने बोला गया है, बहुत एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। सो मैं बोल रहा हूँ the smallest positive integral value of n, smallest positive integral value of m for which one plus iota upon one minus iota की whole to the power n equals to कितना है? वन है। अब देखिए, अभी मैंने आपको इतना पढ़ाया, यहाँ पे बताया कि one plus iota upon one minus iota, आँख मूंद करके आपको क्या पुट करना है यहाँ पे? यहाँ पे आयोटा पुट कर देना है। So iota to the power n equal to one के लिए स्मॉलेस्ट इंटीग्रल वैल्यू कितनी होती है? पॉजिटिव इंटीग्रल तो अगर पॉजिटिव इंटीग्रल लिखा है तो आपका answer n equal to four आएगा। और यदि आपको ओनली बोला है, पॉजिटिव इंटीग्रल बोला है तो आपका आंसर कितना आएगा? फोर आएगा। और ज़रूर पॉजिटिव इंटीग्रल ही बोला होगा, क्योंकि निगेटिव इंटीग्रल में तो बहुत सारी वैल्यूज़ होती हैं। ओके स्मॉलेस्ट होल नंबर अगर बोलेगा तो एन इक्वल टू कितना आएगा? ज़ीरो आएगा। और अगर नेचुरल नंबर भी बोलेगा तो एन की वैल्यू कितनी आएगी? आपके पास में फोर आ जाएगी, है ना? तो इस तरीके से ये क्वेश्चन करते हैं, ठीक है ना? डन। चलिए अगला क्वेश्चन उठाते हैं। आपके पास क्वेश्चन दिया है one minus iota upon one plus iota, okay, one minus iota upon one plus iota whole to the power n. आपको बताना है स्मॉलेस्ट पॉजिटिव इंटीजर जिसके लिए इक्वल टू कितना हो, माइनस वन हो। ओके, देखिए तो आपको इसकी वैल्यू कितनी बतानी है आपको, माइनस वन, ठीक है। तो कैसे करेंगे इसको देखिए आप। तो अभी मैंने आपको बताई ट्रिक कि one minus iota upon one plus iota कितना होता है, रेशनलाइज करने पर कितना आता है, माइनस आयोटा आता है। ओके, अब माइनस आयोटा की पावर एन इक्वल टू कितना पूछ रहा है, माइनस वन बोल रहा है। माइनस आयोटा की पावर एन इक्वल टू कितना है, माइनस वन। अब आप एन की वैल्यू कुछ टेस्ट करके देखते जाइए तो आपको पता चल जाएगा। पहले एन की वैल्यू अगर आप जीरो रखते हैं तो एन की वैल्यू जीरो होने पर आई की वैल्यू मतलब ये टोटल कितना आता है answer n equal to zero पर आता है, वन आता है ना। ओके डन। अगर आप एन इक्वल टू वन रखते हैं तो आपके पास कितना आएगा, माइनस आयोटा आएगा। अगर आप एन इक्वल टू टू रखते हैं तो माइनस वन का स्क्वायर तो प्लस वन हो जाएगा और बचेगा आपके पास में आयोटा का स्क्वायर जो कि कितना आ जाएगा आपके पास में माइनस वन। ओके, तो करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या आएगा, एन इक्वल टू टू। क्या आएगा, एन इक्वल टू टू। तो देखा था आपने पॉजिटिव आयोटा के केस में कितना आ गया था, वहाँ पर प्लस वन चाहिए था तो फोर आ गया था, बट यहाँ पे माइनस वन है तो कितना आएगा, टू आएगा। तो इस ट्रिक को इस तरीके से सफल अच्छे से संभल करके इस्तेमाल कीजिए। चलिए इन्वर्स निकालने की ट्रिक तो आई होप सबको पता होगी ही। इन्वर्स निकालने की ट्रिक क्या होती है, जैसे जेड इनवर्स इक्वल टू होता है वन अपॉन जेड, और क्या करते हैं हम लोग, जेड बार का ऊपर और जेड बार का नीचे मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो क्या आ जाता है अपने पास में, Z bar upon Z into Z bar, और ये होता है Z bar upon mod of Z का स्क्वायर। तो लिख लीजिए Z inverse is equals to Z bar upon mod of Z का स्क्वायर। तो आप डायरेक्टली जो है इसका यूज़ करके आप जो है शॉर्ट ट्रिक के फॉर्म में आपसे वैल्यू निकाल सकते हैं। डन। देखिए अभी तक जो मैंने आपको ट्रिक बताई वो नॉर्मल सिचुएशन की बात थी, वो तो आप बिना ट्रिक के भी काफ़ी ज़्यादा स्पीड पे मैटर करता है। अब मैं जो आपको ट्रिक बता रहा हूँ वाकई में वो बहुत बढ़िया ट्रिक है एक तरीके से। ओके, तो देखिए उस ट्रिक को आप किस तरीके से यूज़ करेंगे पहले मैं उसको बता देता हूँ। देखिए अगर आपके पास कोई एक्सपेंशन है ओमेगा इसकी पावर दी गई है वन या प्लस माइनस आयोटा की होल पावर एन। ओके, तो आप क्या किया करो, सबसे पहले क्या किया करो, एन में फोर का डिवाइड कर दिया करो, जो पावर है एन में फोर का डिवाइड कर दिया करो और क्यू आ जाएगा। ओके, तो यहाँ पर आप इस ट्रिक को क्या लिख सकते हो, इस ट्रिक को इस तरीके से इस्तेमाल कर सकते हो, वन प्लस माइनस आयोटा की power n that is equal to minus four की पावर क्यू। ओके, और जो रिमाइंडर बचेगा आप वो प्लस आयोटा या माइनस आयोटा के ऊपर ला करके रख दो। Okay, one plus minus iota के ऊपर क्या ला के रख दो, रिमाइंडर रख दो। देख लो अंदर क्या रखोगे, माइनस फोर रखोगे। अंदर आपको क्या रखना है, अंदर आपको रखना है माइनस का फोर, ठीक है ना। इसको माइनस का फोर क्यों रखना है वो भी एक बात है, क्योंकि आप चार से डिवाइड कर रहे हो, मतलब चार पावर के आपने पेयर्स अलग कर लिए, तो चार पावर के कितने पेयर हो गए हैं, क्यू पेयर, पेयर अलग हुए हैं, है ना। तो इसलिए यहाँ पे आप करके देख लो, जैसे वन प्लस आयोटा की पावर आप फोर करोगे, है ना, तो वन प्लस आयोटा की पावर फोर करोगे तो वन प्लस आयोटा कितना आता है, टू आयोटा, टू आयोटा की पावर कितना कर दोगे आप, वन प्लस आयोटा, एक मिनट, वन प्लस आयोटा कितना आता है, टू आयोटा का स्क्वायर बनेगा। क्यों बनेगा देखो, वन प्लस आयोटा के स्क्वायर का स्क्वायर है ना, तो ये टू आयोटा का स्क्वायर, तो टू का स्क्वायर कितना होता है चार, आयोटा स्क्वायर कितना होता है माइनस वन, तो कितना हो जाएगा माइनस चार। इसी तरीके से वन माइनस आयोटा की पावर फोर करोगे वो भी कितना आएगा आपका माइनस चार ही आएगा, करके देख लीजिएगा। तो इस तरीके से माइनस चार के क्यूब पेयर सेलेक्ट कर लेंगे, minus four to the power cube, और जो वन प्लस माइनस आयोटा होगा वो उसके ऊपर क्या आ जाएगा, रिमाइंडर आर आ जाएगा। अब मैं इसके क्वेश्चंस कराता हूं तो आपको बेहतर एक्सप्लेनेशन क्लियर हो जाएगा। देखिए देखिए जैसे आपको मैंने क्वेश्चन दे दिया है, क्वेश्चन ये लिखा है आपके सामने कि वन प्लस आयोटा की पावर एट है और प्लस वन माइनस आयोटा की पावर एट है, वन माइनस आयोटा की पावर एट है। ओके, कह रहा है कि इसकी वैल्यू निकालिए, तो देखिए यहाँ पर एट है ना, एट में फोर से डिवाइड कर दीजिए, तो एट में आप फोर से डिवाइड करेंगे तो टू टाइम्स जाएगा, मतलब क्या हो जाएगा माइनस चार की पावर टू और वन प्लस आयोटा की पावर रिमाइंडर में कुछ नहीं आएगा, मगर आप नए नए हैं तो इसलिए आप लीजिए, आपके लिए एक बार लिख देता हूँ, वन प्लस आयोटा की पावर जीरो। इसी तरीके से यहाँ पर कितना आएगा, माइनस फोर की पावर टू आएगा, और यहाँ पर कितना आएगा, वन प्लस आयोटा की पावर कितना आ जाएगा, जीरो आएगा। ओके, तो ये तो वन हो गया, ये भी वन हो गया, ये हो गया सिक्सटीन प्लस सिक्सटीन, तो इसका आंसर कितना आएगा थर्टी टू। ओके, इस तरीके से अगर आ गया आपके पास वन प्लस आयोटा की पावर फिफ्टी सिक्स और प्लस वन प्लस आयोटा की पावर कितना आ गया फिफ्टी सिक्स, ये वन माइनस आयोटा की पावर फिफ्टी सिक्स है, ठीक है ना। तो यदि नए बच्चे को ये क्वेश्चन कर दिया जाए तो काफ़ी ज़्यादा परेशान रहेगा, सोचेगा इसको स्क्वायर करूंगा फिर निकालूंगा, है ना। हालांकि कर लेगा, टू की पावर अट्ठाईस करके वो भी सॉल्व कर लेगा, बट हमारा तरीका आप देखिए वो बहुत जल्दी हो जाएगा। मैंने क्या बताया आपको, माइनस की पावर फोर और चार से चौदह बार फिफ्टी सिक्स होता है तो ये चौदह हो गया, और ये भी कितना बन गया, ये बन गया माइनस की पावर माइनस फोर की पावर कितना फोर्टीन। ओके, तो ये देखिए अपने पास में माइनस की पावर, ये देखिए माइनस की पावर फोर्टीन जाएगा तो इवन कर देगा, मतलब ये फोर की पावर फोर्टीन और ये भी कितना है फोर की पावर फोर्टीन ही हो जाएगा, तो आंसर कितना आ जाएगा two times four to the power fourteen. तो डायरेक्टली इसका आंसर निकाल सकते हैं, और बाकी पुराना मेथड आपका जो ओपन करके पावर टू लेकर के कर सकते हैं वो भी सही है। ठीक है, चलिए एक और क्वेश्चन करते हैं, अपनी अंडरस्टैंडिंग को और बेहतर करेंगे। क्वेश्चन जैसे मान लीजिए आपके पास आ गया क्वेश्चन है आपके पास में वन प्लस आयोटा की पावर थर्टीन और प्लस वन माइनस आयोटा की पावर थर्टीन। तो इसको जल्द से कैसे करेंगे देखिए, वन प्लस आयोटा की पावर फोर यानी कि फोर के कितने पेयर बनेंगे यहाँ पे, फोर थ्री जा ट्वेल्व, और यहाँ पे एक बच जाएगा तो वन प्लस आयोटा की पावर वन बच जाएगा, ओके। और यहाँ पे देखिए कितने बनेंगे, फिर से माइनस फोर था भाई साहब, यहाँ पे भी कितने बनेंगे, माइनस फोर के तीन पेयर बनेंगे और वन माइनस आयोटा यहाँ पर बच जाएगा, ठीक है ना। तो माइनस फोर के तीन पेयर मतलब कितना, माइनस सिक्सटी फोर यहाँ छूट गया, इससे भी और इससे भी माइनस सिक्सटी फोर मैंने कॉमन ले लिया, तो one plus iota plus one minus iota. अब देखिए आयोटा से आयोटा कैंसिल हो गया, minus sixty four multiply by two, तो इसका आंसर कितना हो जाएगा भाई, इसका आंसर हो जाएगा माइनस का वन ट्वेंटी एट, है ना, बिल्कुल सही। तो इसका आंसर हो जाएगा माइनस का वन ट्वेंटी एट। तो इस तरीके से आप बड़ी बड़ी प्रॉब्लम को चुटकियों में कर सकते हैं, स्पेशली वन प्लस आयोटा वाली जो प्रॉब्लम्स आएंगी, वन माइनस आयोटा वाली, इसको आप एडिशन सब्ट्रैक्शन की प्रॉब्लम को बड़े आराम से कर सकते हैं। तो याद रखिएगा क्या रहेगा, इसको किस तरीके से करेंगे, तो यदि वन प्लस आयोटा है या माइनस आयोटा है, होल पावर यदि कुछ भी है तो आप एन है, तो इसको कैसे लिखेंगे, इसको लिखेंगे माइनस फोर की पावर कोशिएंट, और वन हो प्लस हो माइनस हो आयोटा की पावर क्या होगा, रिमाइंडर। तो ये आपकी है ज़बरदस्त ट्रिक, इस ट्रिक से आप इस क्वेश्चन को करेंगे। डन। चलिए तो एक क्वेश्चन लिखिए आप, ओके, इस क्वेश्चन को करिए। क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन है one plus iota whole to the power five, one plus iota whole to the power five multiply by one minus iota whole to the power five. Okay, फिर से इसमें वही रूल लगाएंगे, तो वन प्लस आयोटा के चार पावर से क्या निकलता है, माइनस चार निकलता है, ओके, और इसमें माइनस चार में वन पावर तक जाएगा क्योंकि फोर वन जा फोर होता है, और वन प्लस आयोटा का एक पेयर खाली बैठ जाएगा, मल्टीप्लाई बाई फिर से हो गया ये माइनस चार, वन पावर और वन माइनस आयोटा का एक पेयर खाली, तो फोर और माइनस फोर कितना हो गया, प्लस का सिक्सटीन, और ब्रैकेट में आ जाएगा one plus iota multiply by one minus iota. Okay, तो ये कितना होता है, इसका तो आपको आइडिया हो जाता है, A square plus B square मतलब होता माइनस बी स्क्वायर है, बट आयोटा की वजह से A square plus B square, तो वन प्लस वन आंसर इसका कितना आएगा जी, थर्टी टू। तो करेक्ट आंसर इसका कितना है, थर्टी टू। डन।